Manipur की स्थिति के बारे में अगर चार शब्दों में मैं कुछ कहूं तो वो ऐसा रहेगा। प्रधानमंत्री का अहंकार, सच्चाई को मानने से इनकार। प्रधानमंत्री का अहंकार, सच्चाई को मानने से इनकार। छियासी दिन का लगातार हिंसा, शासन प्रशासन का विफलता। छियासी दिन की हिं-, लगातार हिंसा, शासन प्रशासन की विफलता। प्रधानमंत्री की प्राथमिकता चुनाव व राजनीति है। INDIA पार्टीज की प्रता-, प्राथमिकता देश और देशवासी है। दोस्तों, पिछले छियासी दिन में Manipur में लगातार नरसंहार, हिंसा, बलात्कार और एथनिक क्लेंसिंग हो रही है। Manipur के सड़कों पे मौत का ता-, मौत का तांडव हो रहा है। सरकार से लूटे हुए हथियार घर घर गली गली पाए जा रहे हैं। इस, उस हथियार को आज तक वहां की सरकार वापस बरामद करने में कामयाब नहीं हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को और एनडीए सरकार को इस मसले को सुलझाने के लिए ना ही तो उनकी इच्छा है, ना ही उनकी क्षमता है, ना अब तक उसके बारे में वो कुछ किए कर सके हैं। आज फिर संसद में विपक्षी पार्टियों के तमाम सांसद इकट्ठा हुए थे, जुटे हुए थे कि आज फिर हम लोग सत्ता पक्ष से Manipur के ऊपर चर्चा की मांग करें। हम पिछले सात दिन से, जब से ये मानसून सेशन शुरू हुआ है, हम लगातार चर्चा की मांग कर रहे हैं। हम नोटिसेस पे नोटिसेस दे रहे हैं। पहले बारह सांसद दिए थे, उसके बाद चौदह पंद्रह हुए, उसके बाद चालीस पे गए, फिर उसके बाद पचास दिए। आज सैंतालीस सांसद लगातार राज्यसभा में दो सौ सरसठ के तहत नोटिस दिए थे, चर्चा की मांग कर रहे थे। चर्चा ना लोकसभा में हो रही है ना राज्यसभा में हो रही है। हम लोग लगातार ये मांग कर रहे हैं कि ऐसी गंभीर स्थिति के बारे में प्रधानमंत्री सदन में आए और पहले वो स्टेटमेंट दें और उसके बाद में चर्चा शुरू हो, ताकि ऐसे गंभीर इशू पे एक विस्तार, एक डिटेल चर्चा होनी चाहिए, स्पेशली जब पार्लियामेंट इन सेशन हो तो। लेकिन प्रधानमंत्री सदन में आने की तो दूर की बात, सदन में आके स्टेटमेंट देने की दूर की बात, सदन के बाहर खड़े होके मीडिया के चंद साथियों को जो कस्टम पे कस्टमरी एड्रेस होता है उसमें Manipur के घटनाओं के बारे में बात करने के बजाय दूसरे स्टेट्स के मुख्यमंत्रियों को एडवाइस दे रहे थे कि कैसा शासन चलाया जाता है।
हम बार बार उनको कह रहे हैं कि आप सदन में आइए, लेकिन प्रधानमंत्री सदन उनके लिए प्राथमिकता नहीं है। सदन में आकर देशवासियों को एड्रेस करना, करने के लिए उनके पास टाइम नहीं है, लेकिन चुनावी राज्यों में जाके चुनावी भाषण देना, विपक्षी पार्टियों को भला बुरा कहना, विपक्षों, विपक्ष पार्टियों के बारे में गलत सलत कहना और विपक्ष पार्टियों के बारे में टिप्पणी करना, यहाँ तक कि जो विपक्ष पार्टी सारे मिलके जो अपने गठबंधन का नाम चूज किया था INDIA पर, उसको भी लेके टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन से जोड़कर पता नहीं बहकी बहकी बातें करने लगे हैं और लगातार विपक्ष पे हमला बोलने लगे हैं। उनके गृह मंत्री से वो चिट्ठी लिखवाते हैं लीडर्स ऑफ अपोजिशन या फ्लोर लीडर्स के लिए। हमारे एलओपी के पास एक चिट्ठी आई थी, उधर लोकसभा में हमारे फ्लोर लीडर के पास एक चिट्ठी आई थी। चिट्ठी का जवाब तो हमने दिया, होम मिनिस्टर ने चिट्ठी तो लिख दी, लेकिन आज होम मिनिस्टर सदन से गायब थे, वो मध्य प्रदेश में चुनावी भाषण दे रहे थे। लेकिन हम ये बार बार उनसे ये दोनों सदन में चर्चा की मांग करने के बाद फिर हम लोगों को लगा कि कोई और रास्ता नहीं है। जो पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी में जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उसको हम हर एक इंस्ट्रूमेंट को इस्तेमाल करना चाह रहे थे अपनी आवाज़ उठाने के लिए। जब कुछ हुआ नहीं तो हम लोग लोकसभा में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस की मांग की है, हमने रेजोल्यूशन मूव किया है सारे INDIA पार्टीज की तरफ से। अब उसके ऊपर बहस होगी, लेकिन उसके ऊपर भी चर्चा के लिए अभी तक स्पीकर ने एडमिट तो कर लिया, लेकिन सरकार जो है चर्चा के लिए कोई डेट अभी तक तय नहीं की। हम चाह रहे हैं कि Manipur में गंभीर मामला है, वहाँ पे लगातार आज भी, आज हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आज सुबह की इंफॉर्मेशन है और आ, आज अभी आधे घंटे पहले की इंफॉर्मेशन है कि चुर, वो चुरचंद एरिया में जो हिली एरिया है वहाँ पे आज फ्रेश वायलेंस हुआ है। जो लगातार वायलेंस हो रहा है, तो ये ज़रूरी है कि सरकार उसके ऊपर स्पेशली जब पार्लियामेंट सेशन में है तो उसके ऊपर चर्चा करे। चर्चा वो कर नहीं रहे हैं। हम हर दिन नोटिस दे रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, विपक्ष की विपक्ष पार्टियों की बैठक बुला रहे हैं, अपील कर रहे हैं, मीडिया के थ्रू अपील कर रहे हैं। हमारे नेता राहुल गांधी जी Manipur जाके आए, हमारे Congress Party के महिला Congress के कई एक डेलीगेशन Manipur जाके आया, कई लोग वहाँ पे Manipur जाके आए, वहाँ के हालात के बारे में, में आके हम लोगों को जब सुनाया तो हम लोग को और लगा के जो है बहुत सारा इंफॉर्मेशन छुपाया जा रहा है, क्योंकि इंटरनेट शटडाउन लगातार था। अभी सिर्फ ब्रॉडबैंड को मुझे लगता है कि वहां पे अलो किया गया, पार्शियली इंटरनेट को ओपन, ओपन अप किया गया वहां पे। तो इसलिए हम तमाम लोगों को लगा कि ना सरकार यहाँ पे बात कर रही है, ना सरकार चर्चा कर रही है, ना प्रधानमंत्री स्टेटमेंट दे रहे हैं, ना इंटरनेट सर्विसेज के थ्रू हमें इंफॉर्मेशन मिल रहा, और जो डेलीगेशन पे डेलीगेशन, अलग-अलग डेलीगेशन और लीडर जा रहे हैं, उनके थ्रू जो इंफॉर्मेशन मिला है, तो ऐसा लग रहा है कि जो वहाँ पे, वहाँ पे कोई लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है ही नहीं। वहाँ पे गली गली घर घर हथियार मिल रहे हैं और वहाँ पे ऐसा लग रहा है कि आपस में अपने ही लोग अलग-अलग कैंप्स में बटे हुए हैं और एक दूसरे के खून के प्यासे हैं। तो इसलिए विपक्षी दलों ने तय किया कि अपना एक डेलीगेशन, अपना एक डेलीगेशन वहां पे जाना चाहिए। आज की बैठक में वो, आज INDIA पार्टीज की बैठक में वो तय हुआ कि एक डेलीगेशन विपक्षी पार्टियों का, INDIA पार्टीज का खासकर वहां डेलीगेशन जाएगा। 20 सांसद उसमें जाएंगे। कल सवेरे दिल्ली से वो 8:55 की फ्लाइट से निकलेंगे। 20 साथी हमारे लोकसभा और राज्यसभा के भी 16 पार्टियों से वो साथी रहेंगे, वो वहां जाएंगे। कल दिन भर हिली रीजन में, हिल एरिया में और वैली एरिया में, दोनों जगह जो है दो दो तीन तीन रिलीफ क्या ये जो अभी जो रिलीफ कैंप्स वहाँ पे हैं, वायलेंस हिट एरियाज में जो रिलीफ, रिलीफ कैंप्स हैं वहाँ पे जाएंगे, जायजा लेंगे, उनसे बातचीत करेंगे और, अ, यहाँ से, अ, विपक्षी पार्टियों या पूरे सांसद के तरफ, अ, पूरे पार्लियामेंट के तरफ से, अ, एक मैसेज टाइप ले जाएंगे कि हम उनके साथ खड़े हुए हैं, उनको उन, वहाँ पे पीस रिस्टोर करवाने के लिए जो हमारे हाथ से हो सकता है, जो हम कर सकते हैं वो करेंगे करके एक मैसेज देने के लिए वहाँ पे जा रहे हैं। और हमें परसों, अ, सुबह में 10 बजे गवर्नर से भी मुलाकात होगी। अपॉइंटमेंट गवर्नर, वहाँ के गवर्नर अपॉइंटमेंट दिए हैं, उनके, उनके साथ भी मुलाकात होके जो कल दिन भर ये जायजा लेंगे, जो इनकी मुलाकातें होंगे, जो वहाँ के दुख और दर्द को जो सुनेंगे वो गवर्नर तक भी पहुंचाएंगे। वापस आके वो पार्लियामेंट में भी अपनी बात रखने की कोशिश करेंगे। हो सके तो वहाँ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, आने के बाद यहाँ पे भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। आ, इस, आ, इस डेलीगेशन में, आ, अधीर रंजन चौधरी जी रहेंगे, गौरव गोगोई जी रहेंगे, राजीव रंजन सिंह, ललन सिंह जो जेडीयू के नेशनल प्रेसिडेंट है वो रहेंगे, आ, मिसेस, आ, आ, मिस सुष्मिता देव टीएमसी रहेंगे, कनिमोडी करुणानिधि, श्रीमती कनिमोडी करुणा-, करुणानिधि डीएमके से रहेंगे, श्री संतोष कुमार सीपीआईसी रहेंगे, श्री ए ए रहीम सीपीएमसी रहेंगे, प्रोफेसर मनोज कुमार झा आरजेडी रहेंगे, श्रीमती महुआ माजी जेएमएमसी रहेंगे, श्री जावेद अली खान समाजवादी पार्टी से रहेंगे, श्री मोहम्मद फैजल एनसीपी से रहेंगे, श्री अनिल प्रसाद हेगड़े जेडीयू से रहेंगे, श्री ईटी मोहम्मद बशीर आईयूएमएल से रहेंगे, श्री एन के प्रेमचंद्रन आरएसपी से रहेंगे, श्री सुशील गुप्ता आम आदमी पार्टी से रहेंगे, श्री अरविंद सावंत शिवसेना उद्धव ठाकरे, उद्धव ठाकरे से रहेंगे, श्री डी रवि कुमार वीसीकेसी रहेंगे, श्री जयंत सिंह आरएलडीसी रहेंगे, श्री तिरुमावलन वीसीकेसी रहेंगे और श्रीमती फूलो देवी नेतम आईएनसीसी रहेंगे। ये 20 सांसद जाएंगे और बहुत सारे सांसद जाना चाह रहे थे, क्योंकि वहाँ पे हिली एरिया में जाने के जाने के लिए सुविधाएं नहीं, सिर्फ एक चॉपर वहाँ पे अवेलेबल है। वो चॉपर का हम लोग गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट किए कि वो चॉपर का हम इस्तेमाल करें। इसीलिए वहाँ पे जाने के बाद ये डेलीगेशन दो हिस्सों में बटे के दो, दो बट के दो बार हिली एरिया में जाके आएगा। इसीलिए अभी सिर्फ 20 सांसद गए, बहुत सारे सांसद जाना चाह रहे थे अलग अलग पार्टीज की। और अभी मैं आ रहा था तो भी मुझे एक दो पार्टी से फ़ोन आया था कि हमारे और एक दो सांसद जाना चाह रहे हैं, लेकिन क्योंकि हम सारे लोगों को लेके नहीं जा सकते वहाँ पे 20 सांसद को भेज रहे हैं। वहाँ पे गवर्नर से मिलने के बाद, आने के बाद यहाँ पे हम लोग प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे। अब फिर फिर दोबारा जो है INDIA पार्टीज की तरफ से, Indian National Congress की तरफ से आ, मैं अपील करूँगा प्रधानमंत्री को और एनडीए सरकार को कि जिस तरीके की हालात वहाँ पे है, इस तरीके की हालात किसी भी स्टेट में कभी देखी नहीं गई थी। हमारा पोरस बॉर्डर है म्यांमार के साथ, मेरे ख्याल से तिब्बत म्यांमार के साथ पोरस बॉर्डर हमारा वहाँ पे है। अब वो वो बॉर्डर एरिया है, इंपॉर्टेंट स्टेट है, हथियार हर घर में हर गली में पाया जा रहा है, बहुत गंभीर स्थिति है, नेशनल सिक्योरिटी का मामला है। हम लोग बार बार लगातार रेलेवेंट रूल्स के तहत दोनों हाउसेस में चर्चा की मांग कर रहे हैं। चर्चा होना चाहिए, डिटेल में डिस्कशन होना चाहिए, प्रधानमंत्री अपनी बात रखना चाहिए। उसके बाद में लॉ एंड ऑर्डर रेस्टोर करने के लिए, पीस एस्टेब्लिश करने के लिए, रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश करने के लिए हम लोगों को एक रोड मैप निकालना चाहते निकालना चाहिए। और ये रोड मैप पार्लियामेंट से निकल सकता है। आपकी गवर्नेंस फेल हो चुकी है, आप मान नहीं रहे हैं, लेकिन पार्लियामेंट when in session आपको आके पार्लियामेंट में डिस्कस करके स्टेटमेंट देके एक रोड मैप निकालना चाहिए। ये अब मैं अपील करते हुए अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस को यहाँ ख़त्म करता हूँ।